प्रिया भक्तु प्रिया भंधान्य से भरपूर कर देगा। वैसे तो हर शुब कारे से पहले गणेश मंत्र का चाप होता है। बुधवार को गणेश मंत्र के लिए अति उत्तम माना गया है। यदि आपके उपर कर्ज का बोज बढ़ता ही जा रहा है। तो बुधवार के दिन बस एक उपाय आपको इससे निकाल सकता है। ये उपाय गणपती जी के इस चमतकारिक मंत्र में छुपा है। मनुष्य के जीवन में कई बार ऐसा समय आता है कि उसे न चाहते हुए भी कर्ज लेना पड़ता है। एक बार कर्ज लेते ही ये बोज रोज ही बढ़ता है। यदि आप पर कर्ज बढ़ता जा रहा है तो आपको भगवान गणपती के शरण में आना चाहिए। ज्यान बुध्धी सुख समिध्धी के देवता गणपती जी कर्ज से मुक्त करने वाले माने गए है। धन संपता का आशीरवात देने वाले गणपती जी की पूजा बुधवार को करने के साथ ही यदि उनके चमतकारिक गणहरता गणेश मंत्र का जाप या श्रवण एक सो आठ बार कर लिया जाए तो किसी भी तरह का मनुष्य पर कर्ज क्यों नहूँ वह उतर जाता है। तो आए इस मंत्र का श्रवण एक सो आठ बार कर लेते हैं। इस से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद और अगर नहीं किया है तो कृप्या कर ले हम प्रति दिन सबसे उप्युक्त मंत्र प्राथा काल छे बगल में बनी घंटी को जरूर दबाएं जिससे आपको एक नोटिफिकेशन मिल जाएगी जो कि आपके मोबाइल फोन पर तब तक रहेगी जब तक आप मंत्र सुन नहीं लेते हैं। दिन या रात में किसी भी समय आप इस मंत्र का जाब या श्रवण करें। वीडियो को श्री गडेश लिखना न भूले। मंत्र इस प्रकार है। रनन चिंधी वरेणिय भूनाम फट। ओम गडेश रणन चिंधी वरेणिय भून्नामा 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 फट। ओम गडेश रणन चिन्धी वरेन्य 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 भून्नामा फट। ओम गडेश रणन चिंधी वरेणिय घुन्नामा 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 फट।